स्वाश्कार आज आप घूम रहे हैं मेरे साथ पोखडा में और मैं भी यहाँ पर पहली बार आया हूँ और आप सफर का आनन्द लीजिए मेरे साथ यह बोखडा बैंड जहां पर यातरी लोग नास्ता करते हैं खाना खाते हैं चाए पीते हैं जो लोग भी इस रूट से आते हैं इसी रूट से आते हैं वैसे यह एक ही रूट यह पे कूड़ार जाने का या सभ्पुली जाने का itself लेकिन इस साइड़ यहीं पर नास्ता करते हैं यहीं पर रुपते हैं यहीं पर उनका ठैहरना होता है उसके बाद यहां से आगे बढ़ते हैं क्योंकि यह बहुत पुराना पुराने ढाबे हैं यहां पर पुराने लोग हैं जो आज भी इस जगह को वैसी कायम रखे हुए हैं कुछ नया बदलाव नहीं किया इसमें जैसा था वैसे ही आज भी है बस कुछ चीजें एड़ कर दी गई हैं खाने में वाकि खाने का स्वाद वही ला जबाब और यह हमारी गाड़ी भी आ गई है और यह यातरि वह के खाने के लिए और यह बस भी यहां पे रुक यह TRAFF भी यह बीटि आजगी यहां से जितने भी लोग हो गये व्हामिंटिंग उलटियां करने वाले यहां पे पेड्ट करके जाएंगे अपना और यहां पे पेमेंट सेक्षन है जहां पेमेंट होगी अभी ओनलाइन चलता है जो लोग यहां से आते ओनलाइन भी कर सकते हैं पेमेंट पहले बड़ा दिक्कत था और अब हम चलेंगे आगे जो आगे सड़क जारी है वो जाती है पोखडा के लिए और यहां से नीचे जो लेप्ट हैंड के लिए कट जाती है वो चली जाती है आपकी कोड़द्वार सत्पुली राइट हैंड पोखडा अब हम पोखडा की यात्रा करेंगे थोड़ी देर मे सुहाना मौसम और बहुत सी यादे अपनों के साथ यहाँ पे बैठने की, उतरने की हवा के जोंके चलिए आगे बढ़ते हैं इन मार्केट का नाम मुझे पता नहीं है अगर पोकड़ा से कोई यह वीडियो देख रहे होंगे तो जरूर वो लोग कमेंट जरूर करें क्योंकि मैंने पूरा पोकड़ा देखा नहीं है अभी तक मैं उपर उपर जहां जहां मुझे नजर आए बिल्डिंग वहां मैं गया बागी मुझे इतनी ज़्यादा जानकारी नहीं थी कहां पे क्या है, कहां पे कौन सा मार्केट है कुछ रोड़े खराब सी थी लेकिन मैं गया मेरा ये को रहता है कि मैं जहां जाता हूँ मैं वहां वीडियो ज़रूर बनाता हूँ देखे कितना खुबसूरत नजारा दिख रहा है आसमान एक जम साप नहीं बादल लगे वे धूब भी है और जंगलों का तो क्या कहना सडके तो इतनी खुबसूरत लगती है जैसे स्रिंगार किया होगा पेड़ पौदों ने पूरी सडकों पे और साप सुत्री सडक, साप सुत्री क्यों नहीं होगी भाई सत्पाल महाराजी का घर जो है आगे शान्दार सुहान सफर और ये मासम हसी सबर्सेवर पिसो घर अड़ाजार साप साइवर प्रॉक तो रुम्ड़ प्रीं प्रॉक प्रॉक ये प्रॉक प्रॉक ये उराज़ प्रॉक कर दो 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 कर पाल कर दो नहां का हुआ है तो शायद ये पोखड़ा है बोड़ पे तो कुछ दिखनी रहा है क्योंकि मिटे हुए हैं सब किसब आज की बच्चे भी ऐसी हरकते करते हैं जैसे शायद हम कर्द किया करते थे बोड़ जैसे नाम ही अठा देते थे लाल लिस कची रोड़ पे जा रही हांगे पूस्ते हैं पोखड़ा ही जा तो शायद ये जो सड़क नीचे जा रही है बहुत अच्छी है अभी ये पक्की नहीं हुए इसमें परेशानी आरी गाड़ी ले जाने में हमारे रोहिजी को फिलाल ये ग्राउंड भी यहां पर बड़ा प्यारा सा दिख रहा है अब इसके आगे पोखड़ा कहा है क्या है मुझे नहीं पता मैं पोखड़ा बैंड को ही पोखड़ा समझता था लेकिन वहाल से दिखता था इधर खुबसूरत सा तो सोचा कि चलो इ मैं फिर से रिक्वेश्ट कर रहा हूं पोखड़ा से जो भी लोग अगर देख रहे हों तो जरूर कमेंट करके मुझे जानकारी दीजिएगा कि ये कौन सी जगा है क्या ही पोखड़ा है या इस से आगे भी कुछ था यहां पर यो भी है ये खुबसूरत नजारे जैसी मेरी आखे इस नजारे को देखके जो जश्ट आगे दिख रहा होगा इसको देखके महसूस कर रही है वैसी शायद आपकी भी ही आखे कर रही होगी इस नजारे को देखके महसूस एक अजीब सा फील इसमें आ रहा है बहुत ही खुबसूरत इससे आगे कहा जाना था मुझे पता नहीं, फिलाल मैं यहीं तक ही गया, इसके आगे कौन सा गाओं है, क्या है, मुझे इतनी जानकारी नहीं है इसकी, लेकिन जो भी है, जितने भी है, बड़ा खुबसूरत है, बहुत ही प्यारा है, बहुत सुन्दर, हमारा उत्राखंड है, अब मुझे जा रहे हैं, यहीं पोकड़ा का सरवर कता मुझता है, पोकड़ा अगर पूरा नाया हो, तो माप कीजेगा, जे जाता पता नहीं था, पोकड़ा के मारे का, लेकिन जितना भी था बहुत अच्छा है, बहुत शान्दर, बहुत जबरदस्त, बाड़ी, टिहरी, च बेरेडस द्मेला